नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, History लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा आरपीएससी द्वारा आयोजित होने वाले सेकंड ग्रेड के एग्जाम के सामाजिक विज्ञान विषय की बुक लिस्ट के बारे में। एसएसटी की बुक लिस्ट, एसएसटी की बुक लिस्ट, ऐसे मेरे पास बहुत कमेंट आ जा, आ जाते हैं आजकल, और सभी विद्यार्थियों को ये पूछना है कि कौन सी किताबें पढ़ें। उनमें कन्फ्यूजन है, उनका कन्फ्यूजन मैं समझता हूँ, क्योंकि इधर उधर से उन्होंने किताबों के बारे में सूचना जुटाई है और उनको बहुत सारी किताबें रिकमेंड कर दी गई हैं। अब इतनी किताबें उनको लगता है कि हम पढ़ नहीं पा रहे, अगर नहीं खरीदें तो उनके मन में ये है कि भाई बाकी विद्यार्थियों ने इतनी किताबें पढ़ ली और मैं कम किताब पढ़ रहा हूं तो मेरा सिलेक्शन कैसे होगा। दुविधा तो होती है विद्यार्थियों के मन में। जब बेरोजगार होते हैं तो बार-बार शंकाएं आपको घेरती हैं। तो पहली बात तो ये कि जब आप बहुत सारी किताबें प्रत्येक पर्टिकुलर टॉपिक के लिए किसी विशेष लेखक की किताब या हर टॉपिक के लिए एनसीईआरटी, आरबीएससी, गाइड से भी, ये आप कब पढ़ पाते हैं? जब आपने बीएड में प्रवेश लिया होता है, आपके पास दो साल का समय होता है, या वैकेंसी आने की निकट भविष्य में संभावना नहीं होती, एक दो साल का समय बचा होता है, तब तो आप वो पढ़ें, अपना बेस मजबूत करें और पहले से अपनी तैयारी को पुख्ता करें, तब तो वो बात जचती है। लेकिन अभी जैसे हमें पता है कि इसी वर्ष एग्जाम होने वाले हैं, तो वैसी स्थिति में हम शुरुआत इतनी ज़्यादा किताबों के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि आप शुरुआत करके उनको कंप्लीट तो कर लेंगे लेकिन उनको ठीक से रिवाइज कभी भी नहीं कर पाएंगे। उससे अच्छा तो अकेली गाइड पढ़ के जो जाएगा वो आपसे ज़्यादा नंबर लेकर आएगा। बहुत से वीडियो मैंने भी देखे हैं, उनमें लोग सेकंड पेपर के लिए पच्चीस पच्चीस किताबें बता रहे हैं, तीस तीस किताबें, इस बोर्ड की, उस बोर्ड की, ये किताबें। अब उतनी किताबें पढ़ना, उनकी नोट्स बनाना, याद रखना, ये कहाँ तक संभव है? बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। आप घबराएं नहीं, मैं आपको एकदम सीधी, जैसे राजस्थान में बोलते हैं, घर की सी बात बता रहा हूँ। सेकंड ग्रेड में आपके, अब मैं यहाँ ये नहीं बताऊंगा कि ग्रेजुएशन लेवल का कितना पोर्शन आता है, सीनियर सेकेंडरी तक का कितना आता है, वो आपको पता रहता है, नहीं है तो वेबसाइट पे आप जाके चेक कर लें। मैं सिर्फ बुक लिस्ट के बारे में बता रहा हूँ। अब आपके हिस्ट्री भी आती है, ज्योग्राफी भी आती है, पॉलिटी आती है, इकोनॉमिक्स आती है, सोशियोलॉजी आती है, फिलोसफी आती है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आता है। अब इनके लिए आरबीएससी, एनसीईआरटी और फिर कोई विशेष लेखक की किताब यदि आप पढ़ते हैं तो आप याद नहीं रख पाएंगे, संभव नहीं है। देखिए इतनी किताबें, जैसे आप सामान्य तौर पर सुनते हैं कि आप ये आरबीएससी से पढ़ें, ये एनसीईआरटी से पढ़ें, थोड़ी सी विशेष तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस लेखक की किताब पढ़ें। सात सब्जेक्ट है इसके अंदर, शिक्षण विधियां अलग है, पेपर वन अलग है। अगर इतनी तैयारी आप कर सकते हो ना तो फिर आप सेकंड ग्रेड में क्या कर रहे हो? आप फिर आरएस की करो, आईएएस की करो तैयारी। फिर अगर इतनी किताबें तुमको याद हो जाती हैं तो क्यों क्या कर रहे हो सेकंड ग्रेड में? आप आपके लायक नहीं है ये जॉब। एक आप गाइड पढ़ें, लक्ष्य या पेनोरमा, अभी मार्केट में नई नहीं आई है, जैसे ही आएंगी उनमें से तुलनात्मक रूप से जो मुझे ज़्यादा अच्छी लगेगी मैं बता दूंगा, वैसे बहुत ज़्यादा अंतर उनमें होता नहीं है।
एक गाइड को आप बेस बनाएं, उसमें से आपको टॉपिक पढ़ने हैं, कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं उस गाइड के अंदर लिखें ताकि उसको बार बार रिवाइज कर पाएं। यदि आप बहुत सारी किताबों के थोड़े थोड़े चैप्टर उन्हीं में से बार बार पढ़ेंगे तो आपका बहुत सारा बहुत सारा समय जाया हो जाएगा। बात रही राजस्थान बोर्ड की किताबों की। राजस्थान बोर्ड की किताबों के अंदर जो मटेरियल दिया गया था वो निश्चित रूप से एनसीईआरटी से ज्यादा बेहतर था प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से यदि हम देखें तो। लेकिन उनमें फैक्ट वाइज साधारण सी बातें दे रखी थी, वो बातें आपकी लक्ष्य और पैनोरमा की गाइड में भी सारी मिल जाएंगी, सब मिल जाते हैं 99%, कोई भी बाकी नहीं बचता। तो पहले से जो विद्यार्थी आरबीएससी पढ़ते आ रहे हैं मैं उनको कहूंगा आप कंटिन्यू कीजिए, आप रिवाइज कीजिए, जो आप पढ़ रहे हैं उस मैटर को ज्यादा छोड़िए मत, जो अभी तैयारी करने की कोशिश कर रहे हैं। बीच में एक बात मैं और बता देता हूं, कई विद्यार्थियों को लगता है कि पहले से लोग तैयारी कर रहे होंगे एक साल से डेढ़ साल से, उन्होंने तो इतनी किताबें पढ़ ली होंगी, अब आप हमें कम किताबें पढ़ाएंगे तो हम तो उनसे दौड़ में पीछे रह जाएंगे। कौन कर रहा था तैयारी? अरे सारी दुनिया रीट में लगी थी, कभी कोई वीडियो का दे रहा है, कभी कोई आरएस प्री का दे रहा है, अकेले सेकंड ग्रेड के भरोसे कौन बैठा था? कोई पहले से लेवल वन नहीं सॉरी लेवल टू के अंदर कोई अध्यापक लगा हुआ हो, वो हो सकता है कोई सरकारी सेवा में पहले से हो, उसने कुछ किताबें पढ़ ली होंगी और वो भी कोई फर्स्ट ग्रेड की में शुरू लगा रहता है, कोई आरएस प्री में लगा रहता है, कोई मेंस की तैयारी कर रहा है, कोई नहीं कर रहा तैयारी। सौ विद्यार्थी भी आपको पूरे राजस्थान में नहीं मिलेंगे जिन्होंने गंभीरता से पिछले एक डेढ़ साल से और सेकंड ग्रेड की तैयारी में लगे हुए। तो आप घबराइए नहीं, उन सौ को आप छोड़ दीजिए, आप एक सौ एक से शुरू कर लीजिए, सौ ही पोस्ट थोड़ी है। तो आपको बहुत ज्यादा मैटर का चयन नहीं करना है, एक गाइड बहुत कुछ उसमें से आ जाता है। दूसरी बात, राजस्थान की बोर्ड की बुक यदि आपने पहले नहीं पढ़ी है तो अब आप उनको नहीं पढ़े हैं, आप गाइड से मैटर तैयार करेंगे, आपका लगभग मैटर राजस्थान बोर्ड वाला तैयार हो जाएगा। यहां मैं ये भी कह रहा हूं कि एनसीईआरटी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से आरबीएससी से कम यूजफुल है, लेकिन फिर भी मैं आपको कह रहा हूं कि आपको एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए, क्योंकि अभी स्कूलों में वही किताबें चल रही हैं। लेकिन आपको विशेष ध्यान रखना है सिलेबस के अकॉर्डिंग। सिलेबस आपके पास नहीं है, आप फोन में मत देखिए, प्रिंट निकालिए, यदि थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है तो उसका निकालना, अपनी दीवार पे चिपकाओ, उसको ध्यान में रखो। जैसे अभी मैं छठी की एनसीईआरटी पढ़ा रहा था, हिस्ट्री की, पहला चैप्टर पढ़ाया मैंने, दूसरा पढ़ाया, दोनों ही सिलेबस में नहीं है। आपका सिलेबस हड़प्पा से शुरू होता है। तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। तो ऐसे यदि आप एनसीईआरटी की किताबों को देखेंगे तो आपको ज्यादा वो नहीं लगेंगी। स्पष्ट तौर पे मैं आपको बताऊं तो छठी, सातवीं और आठवीं की हिस्ट्री मैंने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रखी है। उनमें मैं आपको बताऊं कि जो चैप्टर आपके सिलेबस में है उनमें आपके लायक एक पेज बनता है, एक चैप्टर का सिर्फ एक पेज, दोनों साइड से भी नहीं, एक साइड से, इतना ही मैटर काम का होता है। वो मैटर आपको छांटना है, किसी भले आदमी ने छांट रखा हो तो उससे आप ले लें, वो आपके फायदे का सौदा है।
जैसे और बाकी सब्जेक्ट की मैं नहीं कह सकता, हिस्ट्री हिस्ट्री से संबंधित बातें मैं सेकंड ग्रेड के सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको छांट के दे सकता हूं, वो बोर्ड पे मैं पढ़ा दूंगा। जैसे एक चैप्टर का आठ दस मिनट का वीडियो बनेगा मुश्किल से, और उसका कुछ नोट्स वगैरह भी बन पाए तो मैं पीडीएफ वगैरह शेयर करने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं कोई गारंटी नहीं ले रहा। मैंने आपसे कोई पैसा मांग रहा हूं यहाँ पर, ना मैं कुछ और मांग रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि मेरे से जो बन पाएगा हिस्ट्री के अंदर मैं बनने करवाने की कोशिश करूंगा। तो जैसे भारत का इतिहास कक्षा छः, सात, आठ और कक्षा बारह की किताबें, दसवीं में दो एक चैप्टर है, नौवीं दसवीं में इक्का दुक्का कोई चैप्टर है जो आपके सिलेबस का से रिलेटेड है, बाकी उसमें विश्व इतिहास है। ऐसे ही विश्व इतिहास की जैसे ग्यारहवीं की किताब है, बहुत खतरनाक किताब है, यदि कोई नया विद्यार्थी देखे ना, बहुत खतरनाक किताब है, लेकिन उसमें से आपके कोई बहुत ज्यादा काम की बात नहीं है, बिल्कुल कम काम की बात है। ऐसे ही नौवीं दसवीं में आपके दो तीन चैप्टर वर्ल्ड हिस्ट्री के काम के हैं। तो आप गाइड को अपना आधार बनाइए, एनसीईआरटी को बार बार मत पढ़िए, एनसीईआरटी से अपनी पाठ को पढ़िए, जरूरी बातें छांट के लिख लीजिए, कोई ज्यादा समय नहीं लगेगा। जरूरी बातें छांटो, लिखो। एक तो वो समझने में उपयोगी होंगी। देखो सीधे फैक्ट पढ़ना याद नहीं रहता, उसको आप पढ़ो और उसमें से जरूरी बातें छांट लो, जहां से प्रश्न बन सकता है, थोड़े दिन में आदत हो जाएगी। वो आपका एक रजिस्टर बना लो, उसके अंदर मैटर छांटते जाओ। या फिर दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, हालांकि सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप खुद एनसीईआरटी पढ़ें, अपने नोट्स बनाएं, उससे बेहतर कुछ नहीं है। या फिर दूसरा देखिए, जैसे महेश कुमार बर्नवाल की किताबें आती हैं, इतिहास की उनकी छह से बारह की एक अलग आती है, ऐसे ही उनकी ज्योग्राफी की आती है, ऐसे ही पॉलिटी की आती है, ऐसे ही इकोनॉमिक्स की आती है। लेकिन उनकी किताब भी ये मान लीजिए कि आप सिर्फ पुरानी, सिर्फ नई एनसीईआरटी पर आधारित नहीं है, उन्होंने पुरानी एनसीईआरटी का भी मैटर शामिल कर रखा है। मैंने देखी थी वो किताबें, तो मैंने देखा कि जैसे छठी में भारत का इतिहास प्राचीन इतिहास है, बारहवीं में भारत का प्राचीन इतिहास है, तो इसमें इतना ज़्यादा प्राचीन इतिहास कहाँ से आया, तो उन्होंने और भी सामग्री उसमें ऐड कर रखी है। तो आप चाहें तो उनका ज़्यादा नहीं तो चार जो पोर्शन है, फिलोसफी, पब्लिक एड, सोशियोलॉजी वगैरह, इसके अलावा जो चार बचे हैं उनसे कि आप महेश कुमार बर्नवाल वाली चार किताबें खरीद सकते हैं। अब उनमें से कुछ विद्यार्थी कहेंगे सर उसमें कुछ त्रुटियां हैं, निश्चित रूप से हैं, कोई लिखने में रह जाती है, कोई 1830 का 50 हो जाता है, ऐसा किताबों में होता है। और उसमें मैंने एक बार हिस्ट्री की तो मैंने रिव्यू भी की थी, तो ऐसा तो हो जाता है। तो आप सोचते हैं कि हम ऐसे इस प्रकार सारी किताबें पढ़ के नोट्स नहीं बन पाएगा, तो महेश कुमार बर्नवाल भी यदि आप पढ़ें, उसकी भी यदि आप सीरीज लाएं, तो भी मैं आपको ये बता रहा हूं कि सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है। उसमें सारी एनसीईआरटी का पूरा कवर है, नई का भी पुरानी का भी, लेकिन आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है, एकदम सेलेक्टिव होकर पढ़ना है आपको, स्मार्ट स्टडी जिसको कहते हैं, आप एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं पढ़ें। फिर दूसरी बात है कि महेश कुमार बर्नवाल वाली जरूरी है क्या? वो बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है, हालांकि बेनिफिशियल है वो आपकी किताबें। तो आप गाइड पढ़ें, एनसीईआरटी की किताबें पढ़ें। अब एनसीईआरटी में देखिए, जैसे सोशियोलॉजी में या आप फिलोसफी की बात करें, इकोनॉमी की बात करें, तो बहुत सारे चैप्टर आपके ऐसे हैं छः से बारह में जो आपके काम के नहीं हैं। ये फिलोसफी वगैरह ये तो आपको छठी सातवीं आठवीं वगैरह में कुछ मिलेगा नहीं, यहाँ पर तो आपको पॉलिटी मिल जाती है, ज्योग्राफी मिल जाती है, हिस्ट्री मिल जाती है, नौवीं दसवीं में आपको इकोनॉमिक्स की किताबें भी मिल जाते हैं, लेकिन आपको सेलेक्टिव होकर पढ़ना है। अब ये आप ये कहें कि सर आज मैं ये बताऊं कि कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है, तो अभी तो मैं भी बता पाने की स्थिति में नहीं हूं और न इस वीडियो के अंदर वो चीज़ें शामिल की जा सकती हैं। लेकिन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग एनसीईआरटी की किताबें पढ़ें, एक गाइड पढ़ें, इससे भी ज़्यादा आप पढ़ना चाहते हैं तो महेश कुमार बर्नवाल की जो चार पांच किताबें हैं अर्थशास्त्र की, भूगोल की, जो छः से बारह एनसीईआरटी पर, एक तो उनका एनसीईआरटी का सार आता है जो सारे सब्जेक्ट का मिलाकर आता है, वो कोई काम का नहीं है, उसमें तो बहुत ही कम मैटर है, वो आपको नहीं लेना है। जो सिंगल बुक आती है वो नहीं, जो अलग अलग सब्जेक्ट वाइज आती है वो ले सकते हैं। या फिर सिर्फ आप नई एनसीईआरटी का सार देखें तो मैं आपको एक और किताब बताने जा रहा हूं, हालांकि किताबों की संख्या ज़्यादा हो रही है, सारी नहीं लेनी आपको। एक जेसीबी प्रेस की आती है डॉक्टर आर के जैन की, उन्होंने महेश कुमार बर्नवाल की तरह बहुत ज़्यादा मैटर शामिल नहीं किया है, उन्होंने सिर्फ नई एनसीईआरटी में से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट छाट के और ये हिस्ट्री की और ज्योग्राफी की, पॉलिटी की, इकोनॉमिक्स की किताबें उनकी भी आई हुई हैं चार शायद, तो वो ठीक है। यदि आप बहुत ज़्यादा नहीं देखना चाहें, आप सोच रहे हैं कि एनसीईआरटी से नोट्स बनाने वाला, यदि मान लीजिए कल दो चार पाँच दिन में विज्ञापन आ जाता है और उसके बाद आप वीडियो देख रहे हैं, तो मेरी ये राय रहेगी फिर आप महेश कुमार बर्नवाल की ओर मत जाना। मेरा ये वीडियो आज ही तो सब विद्यार्थी तो आज ही नहीं देख लेंगे, कुछ विद्यार्थी कुछ समय बाद भी देखेंगे, हो सकता है वैकेंसी आने के बाद भी कुछ विद्यार्थी देखें। तो वैसी स्थिति में आप महेश कुमार बर्नवाल की ओर नहीं जाएंगे, आप एनसीईआरटी की जो नोट्स है उससे संबंधित आप जो जेसीबी प्रेस की है डॉक्टर आर के जैन की किताब, वो चार किताबें हैं वो पढ़ सकते हैं। इसके अलावा जो आपका फिलोसफी है, सोशियोलॉजी है, पब्लिक एड है, वो आप अपनी गाइड से भी तैयार कर सकते हैं। एनसीईआरटी की किताबों से संभव हो तो तैयार करें, नोट्स बनाने की कोशिश करें, नहीं हो पाता है तो आप गाइड से भी तैयार करें। किसी भी स्थिति में आपको उस किताब की ओर नहीं जाना है जिसको आप पढ़ तो लेंगे लेकिन रिवाइज नहीं कर पाएंगे दो चार बार, वो किताब आपको नुकसान करेगी, आपको फायदा बिल्कुल भी नहीं देगी। भले ही देखिए मैं भी ऐसी किताबें बता सकता हूं, मुझे भी पता है किन किन राइटर्स की कौन सी किताबें बढ़िया आती हैं, लेकिन आज की स्थिति में उन किताबों को बताना आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है। आप उन किताबों को पढ़ के जाएंगे, आपको एग्जाम में पाँच सात प्रश्न ज़्यादा मिल जाएंगे, लेकिन मैं गारंटी लेता हूं कि आप बीस प्रश्न गलत करके आएंगे कंफ्यूजन के अंदर। तो आप ऐसा मत करना, आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें, एक गाइड पढ़ें, एनसीईआरटी की किताबें पढ़ें, सिलेबस के अकॉर्डिंग कोशिश करें उनके, आप सीधी खरीदें नहीं। एनसीईआरटी में क्या क्या पढ़ें इसके भी कहीं ना कहीं आपको वीडियो मिल ही जाएंगे। इसके अलावा आप एनसीईआरटी की वेबसाइट है उसमें से आप पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, जिप जिप फाइल डाउनलोड होती है, बस Z I P zip, zip को आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो वहाँ से फ्री में वो, जैसे हिस्ट्री की तो मैंने सारी भेज भी दी थी अपने टेलीग्राम चैनल पर, और भी मैं कोशिश करूंगा भेज दूंगा। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं यदि आपको ज़रूरत महसूस हो। ऐसा तो है नहीं कि आप जो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हैं तो मेरे को कोई यहाँ पर फीस फीस आ जाती है मेरे पास, ऐसा कुछ नहीं है। आप ज्वाइन करेंगे तो आपको कभी ना कुछ ना कुछ बेनिफिट हो जाएगा, नहीं करेंगे तो भी कोई नुकसान वाली बात नहीं है। कोई बहुत ज़्यादा तो मैं उसमें बताता भी नहीं, कभी कभी ये पीडीएफ वगैरह शेयर कर देता हूँ, कोई न्यूज़ होती है वो बता देता हूँ। इसके अलावा आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए मैं कोशिश करूँगा हिस्ट्री पढ़ाऊँ और ज़्यादा टाइम मिल जाए तो हो सकता है मैं एसएसटी में कुछ और बातें भी बताने की कोशिश करूं, जैसे पॉलिटी वगैरह, लेकिन हिस्ट्री की मैं कोशिश करूंगा कि सेकंड ग्रेड के अकॉर्डिंग जब सिलेबस निर्धारित हो जाए, जब वैकेंसी आ जाए तो मैं उस पर वीडियो बनाऊं। लेकिन आज मेरी आपको सीधी और स्पष्ट राय ये है कि यदि आपने लंबे समय से जो एक्स्ट्रा किताबें हैं वो नहीं पढ़ रहे हैं तो आज आप नई किताबें लेकर बहुत ज़्यादा मात्रा में आप तैयारी मत करना, आपको नुकसान हो जाएगा। ये देखिए किताबों को लेकर मेरी राय है जो मैंने आपसे शेयर करनी चाहिए। आपको ठीक लगती है तो आप इसके अकॉर्डिंग फैसला ले सकते हैं, नहीं तो आप किसी दूसरे शिक्षक से बात कर सकते हैं, किसी दूसरे चैनल की सहायता ले सकते हैं, उनकी बात आपको अच्छी लगती है तो आप उसके अकॉर्डिंग जा सकते हैं। तो ये आपका फैसला होगा और आप ये माइंड में ज़रूर ध्यान रखें कि मैटर उतना ही सेलेक्ट करने की कोशिश करें जितना आप याद कर सकें, बार-बार रिवाइज कर सकें, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि बीच में रीट का भी एग्जाम आएगा। न चाहते हुए भी बहुत सारे विद्यार्थियों को रीट की ओर जाना पड़ेगा बीच में, पात्रता परीक्षा, तो वो ये सोचेंगे कि ये, ये तो क्लियर करें, तो एक डेढ़ महीना तो आपको निकालना पड़ेगा बीच के अंदर। यदि सेकंड ग्रेड का एग्जाम इसके बाद जाता है, जैसे कि संभावना लग रही है, तो भी आपको रीट के लिए निकालना पड़ेगा एक, एक दो महीने का समय, एक डेढ़ महीने का, क्योंकि शंका जब रहती है तो हम ये सोचते हैं कि पता नहीं ये रीट कब तक काम आ जाए, तो एक बार रीट की ओर भी आपको जाना पड़ेगा। तो ये सब माइंड में रखते हुए आप ये कोशिश करें, कोई भी ऐसे विद्यार्थी नहीं है जो मतलब एक तरफा रूप से और पचास-पचास किताबें पढ़ भी लेंगे और याद भी रख लेंगे, ऐसा कोई नहीं होता। आप डरिए मत, लिमिटेड पढ़िए, स्ट्रांगली तैयारी कीजिए और सफलता की ओर जाइए। धन्यवाद।